Hello friends, welcome to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। आज का जो वीडियो है रिक्वेस्टेड वीडियो है। आ, कई व्यूअर्स ने मुझसे जो है रिक्वेस्ट की थी इस चीज़ के लिए कि आप जो Cloth diapers होते हैं इन पर वीडियो बनाइए और हमें बताइए कि ये होते क्या हैं और कहाँ से हम ख़रीद सकते हैं और किस तरह से इनका यूज़ किया जाना चाहिए। तो ये जो वीडियो है इस पर हम यही बात करने वाले हैं। साथ ही साथ मैं लिंक भी दूंगी इन प्रोडक्ट्स का, यानी कि जो Cloth diapers होते हैं इनका लिंक भी दूंगी ताकि आपको पता लग पाए कि कौन से Cloth diapers जो हैं अच्छे हैं और कहाँ से आप ख़रीद सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि Cloth diapers यानी कपड़े के डायपर्स होते क्या हैं। ये जो कपड़े के डायपर्स होते हैं ये कॉटन के यानी कि सूती होते हैं और इसमें लेयर्स होती हैं ताकि इसे जो है आप एक से ज़्यादा बार भी यूज़ कर पाएँ। और अगर आपका बच्चा पॉटी कर देता है तो इस केस में आप उसको वॉश करके दोबारा से यूज़ कर सकते हो। तो ये होता है Cloth डायपर। तो ये तो हमने जाना कि Cloth diapers होते क्या हैं। अब हम जान लेते हैं कि Cloth diapers use करें इसके क्या कारण हैं, क्यों यूज़ किया जाना चाहिए Cloth diapers, इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले चीज़ कि Cloth डायपर यूज़ करने से रैशेज़ में जो है राहत मिलती है। देखिए जो डिस्पोजेबल डायपर्स होते हैं उससे कई बार जो है बच्चे को रैशेज़ हो जाते हैं, आपने देखा होगा, क्योंकि उसी को जो है बहुत टाइम तक बच्चा पहने रहता है और जिसकी वजह से उनके स्किन के कांटेक्ट में आने से कई बार बच्चे को जो है रैशेज़ हो जाते हैं। पर Cloth डायपर क्या होता है, Cloth डायपर जो है कॉटन का बना होता है, सूती कपड़े का होता है, काफ़ी सॉफ्ट होता है, हवादार होता है, तो इससे बच्चे को होने वाले रैशेज़ के चांसेस कम होते हैं। साथ ही साथ जब भी बच्चा गीला कर देता है तो आप उसको तुरंत चेंज भी कर सकते हैं। तो ये सारे फ़ायदे होने की वजह से बच्चे को जो रैशेज़ होने के चांसेस हैं वो Cloth diapers में नहीं होते और बच्चे को जो है रैशेज़ से राहत मिलती है। नेक्स्ट की जो Cloth diapers होते हैं ये इको फ्रेंडली होते हैं और केमिकल फ्री होते हैं। इको फ्रेंडली मतलब कि देखिए जो डिस्पोजेबल डायपर्स हम यूज़ करते हैं वो क्या होता है, हमने यूज़ किया उसके बाद हम जो है उसको फेंक देते हैं। पर जो ये Cloth diapers होते हैं इनको यूज़ करने के बाद हम वॉश करके दोबारा से मतलब रीयूज़ कर सकते हैं। और जब हम जो डायपर्स हम फेंकते हैं वो एनवायरनमेंट के लिए जो है वो ठीक नहीं है और इससे क्योंकि उसमें प्लास्टिक होती है और वो अच्छे से डिग्रेड भी नहीं हो पाते हैं, तो इसीलिए इनको इको फ्रेंडली नहीं माना जाता है जो कि डिस्पोजेबल डायपर्स होते हैं। पर Cloth diapers इको फ्रेंडली हैं, उनको आप वापस से रीयूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ जो Cloth diapers होते हैं ये केमिकल फ्री होते हैं, यानी इसमें किसी भी तरह के केमिकल्स नहीं होते हैं, तो ये बच्चे के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है। नेक्स्ट की ये जो है पॉकेट फ्रेंडली है, यानी कि पैसों की काफ़ी बचत होती है। देखिए जो डिस्पोजेबल डायपर्स हम खरीदते हैं आपने देखा होगा कि एक बड़ा पैकेट भी कितना महंगा आता है और उसके अलावा ऐसा भी नहीं है कि हम उसको वापस से यूज़ कर पाए, जैसे ही हमें यूज़ किया हमें उसे थ्रो ही करना पड़ता है, फेंकना ही पड़ता है। पर ये जो Cloth diapers हैं ये आप अगर तीन चार भी मंगा लेंगे तो इसमें आपने यूज़ किया उसके बाद अगर गंदा भी हो जाता है तो आप वॉश करके यानी धोकर वापस से यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो है ये अच्छी चीज़ है, ये पैसों की बचत भी कराता है, तो ये भी एक फ़ायदा है Cloth diapers का।
नेक्स्ट की जो Cloth diapers होते हैं ये पॉटी ट्रेनिंग में भी काफ़ी हेल्पफुल होते हैं, यानी इनसे काफ़ी मदद मिलती है। देखिए क्या होता है कि Cloth diapers जब आप बच्चे को पहनाते हो तो अगर बच्चा उसको गीला कर देता है तो उसको काफ़ी अनकंफर्टेबल लगता है, उसको गीला गीला लगता है, वो जहाँ भी जाएगा उसको फील होगा कि हाँ शायद उसने गीला कर दिया है। तो बच्चे को Cloth डायपर पहनाने से कुछ दिनों में से चीज़ें समझ में आने लग जाएंगी कि उसको उसने जो है सुसु या पॉटी कर दिया है, तो वो धीरे धीरे बताना शुरू कर देगा। पर जो डिस्पोजेबल डायपर्स हैं उसमें वो चीज़ जो है थोड़ा देर में सीखते हैं बच्चे, क्योंकि उन्हें समझ में ही नहीं आता है कि उन्होंने सुसु या पॉटी करा है कि नहीं करा है, क्योंकि वो गीला ही उनको फील नहीं होता है। वो जो है जो डिस्पोजेबल डायपर्स है वो सारा जो है इसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं और बच्चे के लिए थोड़ा कंफर्टेबल होता है उनमें, तो बच्चा बता नहीं पाता है कि हाँ उनको गीला फील हो रहा है। तो इसीलिए Cloth diapers जो है पॉटी ट्रेनिंग में हेल्पफुल हैं, क्योंकि जब वो गीले होते हैं तो बच्चे को फील होता है और गीलेपन की वजह से वो चीज़ें बताना जो है शुरू करते हैं। नेक्स्ट चीज़ की जो Cloth diapers होते हैं ये एलर्जी इससे होने के चांस जो है काफ़ी कम होते हैं। देखिए इससे क्या मतलब है, क्योंकि देखिए ये जो डायपर्स होते हैं कपड़े के बने हुए होते हैं, कोई केमिकल इसमें नहीं होता है, तो स्किन के कांटेक्ट में भी अगर आएंगे तो कोई भी एलर्जी का चांस नहीं होगा। बाकी जब हम डिस्पोजेबल डायपर यूज़ करते हैं तो उनसे कई बार जो है रैशेज़ हो जाते हैं, दाने हो जाते हैं और कई बच्चों की स्किन वैसे भी सेंसिटिव होती है तो उससे उनको जो है प्रॉब्लम होती है डायपर यूज़ करने से। तो इस केस में Cloth diapers जो है काफ़ी अच्छे हैं। साथ ही साथ पर आपको ये चीज़ याद रखनी है कि जो Cloth diapers हैं वो अच्छे से वॉश ज़रूर होने चाहिए। इसका मतलब कि जब भी बच्चा वो गंदा करता है तो आपको अच्छे सोप से जो है उसको वॉश करना है, धूप में अच्छे से सुखाना है, ताकि थोड़े बहुत जो भी जर्म्स रह जाएं वो अच्छे से किल हो जाएं और बच्चे को किसी भी तरह की एलर्जी होने का चांस जो है वो ना हो। नेक्स्ट चीज़ की जो Cloth diapers होते हैं वो एडजस्टेबल होते हैं। एडजस्टेबल मतलब कि आपके बच्चे के हिसाब से आप उनको जो है पहना सकते हैं। इसमें क्या होता है, कुछ बटन्स दिए होते हैं साइज़ के अकॉर्डिंग, तो आपके बच्चे का जो भी साइज़ है उस हिसाब से आप बटन्स लगाकर जो है बच्चे को पहना सकते हैं। थोड़ा बहुत बच्चा अगर बड़ा भी होता है, मतलब उसकी एज बढ़ रही है, तो उसके हिसाब से आप बटन जो है आगे पीछे कर सकते हैं। तो ये भी एक अच्छा फ़ायदा है Cloth diapers का कि ये एडजस्टेबल होते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी आप बच्चों के लिए Cloth diapers खरीदें तो आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है। एक तो वो जो डायपर है वो कॉटन का यानी सूती कपड़े का होना चाहिए। साथ ही साथ एक अच्छे ब्रांड का आपको ये डायपर ख़रीदना है, क्योंकि देखिए काफ़ी लंबे टाइम तक चलने वाले डायपर्स होते हैं, इनको आप वापस से रीयूज़ कर सकते हैं। तो इस टाइम पर आपको अच्छे ब्रांड का लेना जो है काफ़ी ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको जो है ये जो Cloth diapers हैं, जो कौन से अच्छे हैं, जो मुझे अच्छे लगते हैं पर्सनली, जो मैंने पीहू के लिए यूज़ किए हैं, उन सभी के लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप वहां जाकर उन डायपर्स को देख सकते हैं। अगर आपको ख़रीदना है तो आप ख़रीद सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यही थी हमारी आज की वीडियो जिसमें बात की है Cloth diapers होते क्या हैं और आपको बच्चे के लिए क्यों यूज़ करने चाहिए, इसके क्या फ़ायदे होते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है। कोई भी अगर सवाल है अभी भी आप तो कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर अभी तक हमारी My Baby Care फैमिली से आप नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.